हेलो दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है suku ki Veg Thali में। तो आज हम बनाएंगे makar sakranti special murmura ke laddu, जो कि हम बहुत ही आसानी से बनाएंगे। इसे लाई भी बोलते हैं। तो चलिए देखते हैं कि इस murmura ke laddu को हम कैसे बनाते हैं और ये बहुत ही आसानी से बन करके तैयार होगा, आप बस देखते चलिए। तो इसे बनाने के लिए हमने यहाँ पे लिए हैं मुरमुरे। तो यहाँ पे मैंने 500 ग्राम के लगभग में मुरमुरा लिया हुआ है, आप देख सकते हैं। और एकदम ये फ्रेश और ताज़ा मुरमुरा है। और साथ ही मैंने यहाँ पे लिए है गुड़। तो गुड़ मैंने लगभग 300 के करीब में लिया है। आप मीठा अपने अनुसार ले सकते हैं, आपको अगर ज़्यादा मीठा हो तो थोड़ा गुड़ की क्वांटिटी को बढ़ा सकते हैं, कम लेना हो तो थोड़ा कम भी कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे मैंने गैस पे कढ़ाई को रख दिया है और इसमें मैं डाल रही हूँ आधा गिलास के लगभग में पानी और गैस को कर देंगे हम ऑन। और पानी जब हमारा हल्का गुनगुना हो जाए तब हम इसमें डालेंगे गुड़ को। तो देखिए यहाँ पे हमने गुड़ को इस तरीके से डाल देना है। तो मैंने यहाँ पे गुड़ को डाल दिया है और अब हम इसको इस तरीके से चलाते हुए इसको हम पिघलाएंगे। तो बस इसी तरीके से हम चलाते रहेंगे ताकि गुड़ हमारा अच्छी तरह से गल जाए। तो देखिए यहाँ पे गुड़ हमारा अच्छे से गल चुका है और इसमें उबाल भी आना शुरू हो चुका है। तो अभी हमें इसे लगातार चलाते रहना है। देखिए इस तरीके से हमें इसको लगातार चलाते रहना है और गैस का फ्लेम हम मीडियम रखेंगे। तो देखिए इसी तरीके से इसे हमें चलाते रहना है, इसको छोड़ना नहीं है, नहीं तो ये नीचे से चिपकने लगेगा। तो देखिए गुड़ हमारा गाढ़ा हो चुका है, आप देख सकते हैं। इस तरीके से इसकी चाशनी अब गाढ़ी होने लगी है। तो इसको हमें लगातार इस तरीके से चलाते रहना है। तो देखिए यहाँ पर ये चाशनी हमारी लगभग तैयार हो चुकी है, आप देख सकते हैं। तो इसको हमें अभी लगातार चलाते रहना है। चलिए अब हम इसको चेक कर लेते हैं कि ये हुआ है कि नहीं। तो इस तरीके से हम एक बर्तन में पानी को लेंगे और इस तरीके से चाशनी को उसमें गिराएंगे ड्रॉप करके। देखिए इस तरीके से। तो जो हमने तीसरा ड्रॉप गिराया ना, वो बिल्कुल ही एकदम गोल पेंदी में गिर के बैठ गया। इसका मतलब कि चाशनी हमारी बिल्कुल तैयार हो चुकी है। तो अब हम मुरमुरे पे चाशनी को इस तरीके से उड़ेल देंगे, आप देख सकते हैं। हमें पूरे गुड़ की चाशनी को इस मुरमुरे के ऊपर डाल देना है।
तो देखिए मैंने यहाँ पे चाशनी को डाल दिया है। अब हम इसको करेंगे मिक्स। तो इसे हमें बहुत अच्छी तरह से मिक्स करना है और इसे हमें कलछी की सहायता से ही मिक्स करना है, नहीं तो ये बहुत ज़्यादा गर्म होता है। तो इस बात का ध्यान रखें कि हाथ नहीं लगा देना है। इसी तरीके से कलछी की सहायता से इसको हमें मिलाना है। तो बस इसी तरीके से इसको अच्छे से हमें मिक्स कर लेना है। आप देख सकते हैं कि मैं किस तरीके से इसको मिक्स कर रही हूँ। चारों तरफ से इसे घुमाते हुए बर्तन को हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। देखिए बिल्कुल इसी तरीके से। और हमें इसे जल्दी जल्दी मिक्स करना है। ठंडा हो जाने पर ये अच्छा नहीं बन पाता है लड्डू, तो इसीलिए हमें इसको जल्दी जल्दी ही मिक्स करना होता है। देखिए इस तरीके से। तो आप देख सकते हैं ये बहुत ही अच्छी तरह से और आसानी से मिक्स हो चुका है। आप देखिए हमने इसको बहुत आसानी से मिक्स कर लिया है। अब हम बनाएंगे इसके लड्डू। तो इस तरीके से इसको अब हाथों की सहायता से ये हल्का सा हाथ पे सहने लायक हो गया है, तब हम इसको लड्डू बनाना शुरू करेंगे। तो हाथों में थोड़ा सा पानी लगाएंगे, बहुत ही थोड़ा सा पानी लगाएंगे और इस तरीके से बनाना शुरू करेंगे इसके लड्डू। तो देखिए इसको दोनों हाथों से दबाते हुए हमें इसके लड्डू बना लेना है। आप देख सकते हैं बड़ी आसानी से ये बन करके तैयार हो चुका है। तो बस इसी तरीके से हमें सारे लड्डुओं को बना लेना है। देखिए कितनी आसानी से ये बन करके तैयार हो रहा हो रहा है। तो बस हमें चाशनी का ध्यान रखना है। चाशनी को हमें बहुत ज़्यादा हैवी भी नहीं करना है और बहुत ही ज़्यादा पतला भी नहीं करना है। चाशनी को हम मीडियम रखेंगे, जिस तरीके से मैंने आपको बनाया बताया, तो ये लड्डू बहुत ही आसानी से बन करके तैयार हो जाता है। तो देखिए इसी तरीके से हमें सारे लड्डुओं को बना लेना है। साइज़ आप अपने अनुसार रख सकते हैं, आपको कितनी बड़ी चाहिए फिर छोटी, उस हिसाब से आप लड्डुओं को बना सकते हैं। तो चलिए हम सारे लड्डुओं को बना करके फिर मिलते हैं। तो देखिए यहाँ पे हमने सारे लड्डुओं को बना लिया है और ये बहुत ही आसानी से बन करके तैयार हो चुका है। आप देख सकते हैं हमने इसे कितनी आसानी से बनाया है, आप देख सकते हैं। तो बस हमारे ये makar sakranti special मुरमुरे का लड्डू बन करके बिल्कुल तैयार हो चुका है। आप देख सकते हैं कोई भी झंझट नहीं है इसे बनाने में, इसे हमने बड़े आसानी से बनाया। तो बस आप इसी तरीके से इस लड्डू को बना सकते हैं और ये बहुत ही आसानी से बन करके 10 मिनट में तैयार हो जाता है। तो अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें और कमेंट में बताइएगा कि आपको मेरे ये मुरमुरे के लड्डू कैसे लगे। धन्यवाद। अगर।